आपके पास samsung galaxy m33 है, a33 या f33 कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप notification sound या ringtone चेंज कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए आप यहाँ पे सेटिंग पे जाएंगे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा, स्क्रॉल कर लेंगे। आपको साउंड एंड vibration पे क्लिक करना है, नोटिफिकेशन पे जाना है, यहाँ पे सिम वन का चेंज करना है या सिम टू का, ये देख लेंगे। तो मैं जैसे सिम वन पे बता देती हूँ आपको, सिम टू का आप चेंज कर लेंगे, सेम प्रोसेस है। ये तो हो गया कि आपके सैमसंग ब्रांड का साउंड हो गया, और बाकी यहाँ पे गैलेक्सी हो गया, इस, इस कैटेगरी का, काम, फन, ऐसे अलग अलग कैटेगरीज है। ये रेट्रो हो गया, इनमें से कोई लगाना है तो ये वाला आप लगा सकते हैं कोई सा। और साइलेंट करना पर्टिकुलर तो साइलेंट कर सकते हैं, और यहाँ से वॉल्यूम एडजस्ट कर सकते हैं। बैक कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे notification vibration आ जाता है, नोटिफिकेशन का vibration यहाँ से पैटर्न चेंज कर सकते हैं, और vibration नहीं चाहिए तो आप साइलेंट पे कर देंगे तो vibration आपका बंद हो जाएगा, ठीक है। Vibration की इंटेंसिटी को कम ज़्यादा सेट कर सकते हैं, तेज़ चाहिए vibration या कम चाहिए, ये चीज़ें हो गई। और इसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे जाना है वॉल्यूम पे। नोटिफिकेशन का वॉल्यूम कितना रखना है, तेज़ या कम सुनना पसंद करते हैं तो मैं आपको चार से पाँच रेकमेंड करती हूँ। इसके बाद बैक कर लेंगे। तो यहाँ नोटिफिकेशन की सेटिंग हो चुकी है notification sound की। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।